उत्तरप्रदेश के जनपद कानपुर में उस वक्त संसनी फैल गई जब पुराने विवाद में यूवक ने अधेड की धरदार हत्यार से हमला बोलकर हत्या कर दी यही नहीं युवक ने अधेड का सेर धर से अलग कर दिया वहीं युवक ने मृतक के परजिनों पर भी हमला किया मृतक के परजिनों ने भाग कर अपनी जान बचाए जहां घटना से गाउं में देशत का महल व्याप्त हो गया वहीं छेत्र में संसनी फैल गई सूचना पर भारी पुलिस बलके साथ पुलिस अधिकारी मौके पर पहुचे और गटना की जाज शुरू कर दी पुलिस ने मृतक अधेड के शव को पोस्पाटम के लिए बेशते हुए कारवाई शुरू कर दी वहीं पुलिस ने युवक को ग्रफतार कर लिया है पुलिस ने क्या करवाई कि अब जुन काटा है ने पुलिस ने क्या करवाई कि लिए पकड़ में आया गुशा है कुछ ने कारवाई कर रहे हैं अब पकड़ाई तो सरही मिल जी पकड़ के लई जाए तो लई जाने रात मत बंग जी अब एक अब दस पंदा मिनिट के बाद रजुली जी किसका मड़ हुआ है का नाम वित्ति लड़का वागया जयंक काटा है सुरंद क्यों किया क्या वज़े रही इनके बदलू के लड़का उनकी विटिया का नहीं बागा लाई गे तो उनहीं लोग दूश्मनी में काटी है जब वह दूड़ा आक है हम लोगन का दूड़े इंव इतर काटेंगा तो तीन मेने बच्ची ले रहां तो फ्रेंक दिन अदर कर दिन तो फिर वह भागी आया खायर को भीतन नहीं कुछा ने हम लोगन का काट जा रहा हुए जो बदलू को लड़का अज ये बहू है बदल अजो कि बाद ये इनकी बिजियाल आल मन की लएके बाग गया तो गर्दन काटी इस तरीके स्काचा गर्दन इस तरीके काट कर वहां गर्दन पड़ा था अपाए यहाँ आख्या दैधर पूरा नीचे था तो कि इसने आप संद्ली मारा किसने को का ना हम बुला जैए दो let's go let's go